हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK the Knowledge में। इसमें हम आज बात करेंगे Human Heart की। Human Heart में उसकी पूरी डिटेल के बारे में हम देखेंगे। पहले हमने देखा था red blood cell, white blood cell या फिर इसके ब्लड के बारे में। आज हम Human Heart के बारे में बात करेंगे। तो आइए बात करते हैं Human Heart की। इसमें हम देखेंगे सबसे पहले बेसिक बात कि जो Human Heart है वो बंद मुट्ठी के आकार के जैसा होता है। जो इसका आकार होता है बंद मुट्ठी के जैसा होता है, बंद जिसका आकार होगा बंद मुट्ठी के आकार का, ऐसा होता है ये, इस जिस तरह बंद मुट्ठी के आकार का। और अगर इसको हम बीच से काट देंगे, बीच से काटेंगे तो ये पान के पत्ते जैसा दिखाई देगा, पान के पत्ते जैसा बीच में काटने से, कि बंद मुट्ठी के आकार का होता है, बीच में काटने से इसको पान के पत्ते जैसा हम देख सकते हैं। और ये एक बार में बहत्तर बार धड़कता है, बहत्तर बार एक मिनट में बहत्तर बार। मतलब जो हमारा जो सामान्य जो दिल की धड़कन है वो बहत्तर है, बर जो धड़कन जो प्लस रेट है वो बहत्तर बार धड़कता है एक मिनट में सामान्य व्यक्ति का। और जब एक बार धड़कता है, जब बहत्तर बार धड़कता है, बहत्तर एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, जब ये एक बार धड़केगा तो सत्तर एम एल खून को पंप करेगा, क्योंकि जो हार्ट का काम है पंपिंग करना, खून का पंप करना। और ये सत्तर बार करेगा, सत्तर एम एल जो खून है एक धड़कन में करेगा, तो बहत्तर में कितना करेगा, तो कितना हो गया, करीबन पाँच हज़ार के आसपास आ गया, पाँच हज़ार कुछ ऐसा आएगा, पाँच हज़ार के आसपास। अगर ये पाँच हज़ार आता है, मतलब यानी पाँच हज़ार एम एल, पाँच हज़ार एम एल यानी पाँच लीटर ब्लड। और जो हमने पहले बात की थी, याद हो तो हमारे जो सामान्य ब्लड होगा वो कितना होगा, पाँच से छः लीटर होता है, हमारी बॉडी वेट का सात प्रतिशत। तो ये जो सत्तर एम एल एक धड़कन में होगा तो बहत्तर बार धड़कता है एक मिनट में, तो कितना होगा। और ये जो पंपिंग करने के जो टाइमिंग है इसकी, जो हमारा दिल जो पूरे शरीर में जो खून की जो सप्लाई करेगा वो बीस से बाईस सेकंड में एक चक्कर पूरा करता है, बीस से बाईस सेकंड में एक साइकिल पूरा करता है अपना खून का हार्ट। और जो स्टडी ऑफ हार्ट कहलाती है वो कार्डियोलॉजी कहलाती है, cardiology. Cardiology is the study of human heart. और इसका अध्ययन करने वाले को हम कहते हैं कार्डियोलॉजिस्ट।
इसकी स्टडी करने वाले को हम कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं और इसका अध्ययन कार्डियोलॉजी कहलाता है और अध्ययन करने वाले को कार्डियोलॉजिस्ट कहते हैं। और हार्ट बहत्तर बार एक मिनट में धड़कता है, बंद मुट्ठी के आकार का होता है। अगर इसको बीच में से काटेंगे पान के पत्ते जैसा ये दिखाई देगा। ये तो थी कुछ बेसिक जानकारी Human Heart के बारे में। अब देखते हैं Human Heart किस प्रकार काम करता है। ये डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको, ये है Human Heart का डायग्राम। इसी प्रकार का वैसे तो नॉर्मल तो हम ऐसे बनाते हैं, वैसे तो हम इस प्रकार दिल बनाते हैं हमारा, लेकिन रियलिटी में ऐसा ही होता है। ये इसी प्रकार देख लो, समझ लो इसको। अब जो ये दिल बना है, ये Human Heart जो है, इसमें क्या है, फोर चैम्बर है, फोर चैम्बर हार्ट है, फोर चैम्बर हार्ट है। जो इंसान का जो हार्ट होता है फोर चैम्बर हार्ट होता है। ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, ये वाला, ये वाला, एक ये वाला, ये वाला, ये जो चार हिस्से हैं, ये चार, ये इसको कहते हैं फोर चैम्बर हार्ट। ये चार हिस्से हैं। ऊपर वाले दो हिस्सों कहते हैं आर्टियम, एट्रियम, और नीचे वाले दोनों हिस्सों कहते हैं वेंट्रिकल। अगर अब, अब ये लेफ्ट और ये राइट दो साइडों में है तो इसको लेफ्ट एट्रियम कहेंगे, इसको राइट एट्रियम कहेंगे, इसको लेफ्ट वेंट्रिकल कहेंगे और इसको राइट वेंट्रिकल कहेंगे। तो इनमें सबसे जो बड़ा भाग होगा वो लेफ्ट वेंट्रिकल का होगा। लेफ्ट वेंट्रिकल जो बायां नीला होगा वो सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ा, बड़ा भाग लेफ्ट वेंट्रिकल, और सबसे छोटा भाग राइट एट्रियम। सबसे छोटा भाग राइट एट्रियम होगा ये वाला, और सबसे बड़ा भाग होगा लेफ्ट वेंट्रिकल। याद रख लेना, प्रश्न पूछ लेता है सबसे हार्ट का सबसे बड़ा भाग कौन सा है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल आप कहोगे, और सबसे छोटा भाग पूछे तो राइट एट्रियम कहोगे। इसके अलावा जो इम्प्योर ब्लड है, जो ऊपर वाले जो चैम्बर है, अपर चैम्बर जो है, अपर जो चैम्बर है, अपर चैम्बर, ये क्या है, ब्लड को रिसीव करता है, ब्लड रिसीव होता है। और जो लोअर चैम्बर है, वो क्या करता है, ब्लड को पंप करता है। क्योंकि जो हार्ट का जो क्या काम है, हार्ट का सिर्फ एक ही काम है, ब्लड को पंप करना। ये सिर्फ ब्लड को पंप करता है। अपर जो कार्य है वो रिसीव करेगा ब्लड को। जो हमारे ब्लड सबसे पहले कहाँ पहुंचता है, राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम में। और राइट एट्रियम में अशुद्ध खून पहुंचता है, अशुद्ध, अशुद्ध रक्त आता है कहाँ पर, राइट एट्रियम में। तो ये जो वेना केवा है, महाशिरा, महाशिरा जिसको कहते हैं, वेना केवा महाशिरा, यहाँ से ब्लड एंटर करेगा भाई। यहाँ से ब्लड एंटर करेगा तो कहाँ पर आएगा, सबसे पहले दाएं एट्रियम में, यानी राइट एट्रियम में जो ब्लड है एंटर करेगा। यहाँ पर एंटर करेगा ब्लड, तो इसके बाद ये कहाँ जाएगा, राइट वेंट्रिकल में आएगा। राइट वेंट्रिकल में आने से पहले इसको यहाँ से गुजरना पड़ेगा, इस जगह से। इसको कहते हैं ट्राइकस्पिड, ट्राइकस्पिड। ये ट्राइकस्पिड एक वॉल होती है जो लेफ्ट वेंट्रिकल में तीन जो होल होते हैं जिसको ट्राइकस्पिड कहा जाते हैं, और लेफ्ट में दो होल होते हैं जिसको बाइकस्पिड कहा जाता है। तो ये ट्राइकस्पिड से होते हुए वेंट्रिकल में आएगा, राइट वेंट्रिकल में ब्लड आया, और ये ब्लड क्या पंप होगा, पंप होके कहाँ जाएगा, फिर जाएगा लंग्स में, लंग्स से जाएगा किडनी में, और किडनी से फिर कहाँ पर जाएगा, हमारा एंटर करेगा लेफ्ट एट्रियम में। जो हमारा ब्लड है सबसे पहले आया महाशिरा से, जो अशुद्ध खून था, अशुद्ध खून था जो महाशिरा से अंदर आया, महाशिरा से कहाँ आया, राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम में से कहाँ आया, राइट वेंट्रिकल में। फिर ये वेंट्रिकल से पंप होकर बाहर निकला, बाहर निकला लंग्स में गया, लंग्स से फिर किडनी में आया, किडनी से फिल्टर होकर आया राइट, फिर किडनी में फिल्टर होकर आया प्योर ब्लड, प्योर ब्लड आया, और प्योर ब्लड कहाँ पर आया, एट्रियम में। कौन से एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम में क्या आया, प्योर ब्लड आया, और प्योर ब्लड जब आया तो ये कहाँ पर चला गया, वेंट्रिकल में चला गया, और वेंट्रिकल में पंप होकर कहाँ गया, महाधमनी, महाधमनी में गया, और महाधमनी से पूरी बॉडी में ट्रांसप्लांट हुआ। और ये पूरी जो प्रक्रिया होती है ब्लड की, आने से लेकर जाने तक की, ये 20 से 22 सेकंड में होती है एक प्रक्रिया। 20 से 22 सेकंड में ये एक प्रक्रिया पूरी होती है। सबसे पहले ब्लड आएगा महाशिरा से जो इम्प्योर ब्लड होगा, और एग्जिट होगा महाधमनी से जो प्योर ब्लड होगा। और इम्प्योर ब्लड पहले रिसीव करेगी कौन, राइट एट्रियम, और जो प्योर ब्लड रिसीव करेगा लेफ्ट एट्रियम, और इम्प्योर ब्लड रिसीव होगा राइट एट्रियम में। इसके अलावा बात करते हैं <clears throat> जो ब्लड है वो हमारे शरीर में जो Human Heart है, Human Heart, Human Heart में का जो वजन है मनुष्य में, मनुष्य में वो 300 से 350 ग्राम होता है, 300 से 350 ग्राम का होता है Human Heart मनुष्य में या फिर कहीं पुरुषों में। और महिलाओं में बात करें, महिलाओं में तो महिलाओं में जो हार्ट का जो वेट होगा वो 250 से 300 ग्राम होगा। पुरुषों में वेट होगा 300 से 350 ग्राम, महिलाओं में जो वेट होगा 250 से 300 ग्राम। इसके अलावा जो हृदय की जांच की जाती है वो ईसीजी के द्वारा की जाती है। ईसीजी, ईसीजी के द्वारा Human Heart की जांच की जाती है। और ईसीजी की फुल फॉर्म क्या है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ ईसीजी। ईसीजी के माध्यम से हम हार्ट की जांच करते हैं। हार्ट की जांच किससे की जाती है? ईसीजी से। और किसी के जो हार्ट अगर ख़राब हो तो उसके अंदर एक आर्टिफिशियल जार्विक सेवन नाम का एक हार्ट लगाया जाता है। जार्विक, जार्विक सेवन नाम का एक हार्ट लगता है जो एक आर्टिफिशियल होता है। आर्टिफिशियल हार्ट लगाया जाता है ताकि उसका हार्ट जो है काम सही, अगर किसी का हार्ट ख़राब हो तभी आर्टिफिशियल सेवन लगा दिया जाता है ताकि वो अच्छे से काम करना शुरू कर दे। जो ईसीजी है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ से हम जांच करते हैं हमारे जो हार्ट की सही है या नहीं। इसके अलावा बात करते हैं कि जो हार्ट है उसकी तीन लेयर होती हैं। हार्ट की तीन लेयर होती है। जो आंतरिक जो ये लेयर है, ये आंतरिक जो लेयर है इसको कहते हैं एंडोकार्डियम, एंडोकार्डियम। जो ये आउटर लेयर है इसको कहते हैं एपिकार्डियम, एपिकार्डियम। और जो ये बीच वाली जो लेयर है, मध्य लेयर, इसको हम कहते हैं मोनोकार्डियम, मोनोकार्डियम, मायोकार्डियम, मायोकार्डियम, मायोकार्डियम। ये तीन लेयर होती हैं हार्ट की, three layer, three layers ऑफ हार्ट। अगर पूछ ले आंतरिक लेयर कौन सी है तो एंडोकार्डियम, आउटर लेयर कौन सी है एपिकार्डियम, और बीच की लेयर कौन सी है मायोकार्डियम, और पेरी जो कार्डियम है इन सुरक्षा करती है पेरिकार्डियम। इन तीनों को एक नाम दिया गया है पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम के नाम से इन तीनों को जाना जाता है। और ये क्या है, हार्ट को सुरक्षा प्रदान करती है। जिस तरह हमने देखा कि लंग्स है उसको सुरक्षा कौन प्रदान करता है, फ्लोरा एक परत होती है। उसी प्रकार जो हार्ट को पेरिकार्डियम एक परत है, इन तीन चीज़ों से मिलकर, तीन परतों से मिलकर बनी है, जिसको पेरिकार्डियम कहा जाता है। ये क्या करती है, हार्ट को सुरक्षा प्रदान करती है। हार्ट को चार चैम्बर्स में बांटा गया है, वो किसके माध्यम से बांटा गया है, वो स्पेटम के माध्यम से बांटा गया है। स्पेटम के माध्यम से हार्ट को चार हिस्सों में बांटा गया है। एक ये है और एक ये जो ये हिस्सा है, इसको इस चार हिस्सों से इसको बांटा गया है। स्पेटम के माध्यम से हार्ट को बांटा गया है। तो ये था हार्ट के बारे में कि हमारा जो हार्ट है वो औसतन 300 ग्राम के आसपास होता है और बहत्तर बार पर मिनट में धड़कता है। इसके अलावा ईसीजी के माध्यम से हम इसकी जांच कर सकते हैं। और जो प्योर ब्लड आता है वो लेफ्ट एट्रियम में आता है और इम्प्योर ब्लड जो एंटर करता है वो राइट एट्रियम में एंटर करता है। ये सारी प्रोसेस थी Human Heart की। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।